Hello friends, bright E-LEARNING के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि जीएसटी जो सर्टिफिकेट होता है, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, उसको कैसे download करते हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट यहाँ पे चलते हैं गूगल क्रोम पे और यहाँ पे लिखेंगे W W W dot G S T dot G O V dot in और एंटर प्रेस करेंगे। फर्स्ट यहाँ पे दे रखा है लॉगिन, लॉगिन पे क्लिक करेंगे। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे यूजर नेम और पासवर्ड पूछ रहा है, तो यूजर नेम और पासवर्ड जो पहले से बने हुए हैं वो यहाँ पे आप लिखना है और लॉगिन पे क्लिक करना है। तो यूजर नेम यहाँ पे लिखता हूँ मैं। तो यूजर नेम और पासवर्ड लिखने के बाद यहाँ पे कैप्चा कोड लिखते हैं और लॉगिन पे क्लिक करते हैं। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद फर्स्ट सबसे पहले सर्विस के अंदर जाते हैं। सर्विस के अंदर एक ऑप्शन आता है यूजर सर्विस और यूजर सर्विस के अंदर आता है view download certificate. View download certificate पे क्लिक करने के बाद फॉर्म नंबर जीएसटी रजिस्ट्रेशन जीरो सिक्स के अंदर होता है। यहाँ पे डेट ऑफ इशू आती है और एक ऑप्शन आता है download. Download करने के बाद यहाँ से ओपन करते हैं तो तीन पेज का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होता है, जिसमें फर्स्ट पेज में रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट लिखा हुआ है, रजिस्ट्रेशन नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे जीएसटी नंबर होते हैं। उसके बाद आता है लीगल नेम, लीगल नेम मतलब जो प्रोपराइटर होगा उनका नेम आएगा। उसके बाद आता है trade name if any, trade name मतलब बिजनेस का नेम, तो यहाँ पे बिजनेस का नेम दे रखा है। उसके बाद दे रखा है कंस्टिट्यूशन ऑफ बिजनेस, मतलब प्रोपराइटरशिप फर्म है, पार्टनर है या जो भी है। इसके बाद एड्रेस आता है, एड्रेस के बाद नीचे आता है डेट ऑफ लाइबिलिटी, मतलब कब रजिस्ट्रेशन लिया वो। इस प्रकार से फर्स्ट पेज आता है, फर्स्ट पेज के बाद सेकंड पेज आता है रजिस्ट्रेशन का, और सेकंड के बाद लास्ट में लास्ट वाला पेज आता है। इस प्रकार से एनेक्जर ए व एनेक्जर बी दो पेज आते हैं और फर्स्ट आता है रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट। इस प्रकार से तीन पेज का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होता है, जिसको इस प्रकार से download किया जा सकता है।